नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए JTET परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो जो अब तक JTET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, कहीं से भी जुड़े हैं तो आप उसको तैयारी कीजिए। बाहर का बाजारू किताब पढ़ रहे हैं तो उसको छोड़ दीजिए। देखिए परीक्षा का यहाँ रणभेरी भी बच चुका है, आपको जो है सत्ताईस तारीख को यहाँ परीक्षा हो सकती है, उसकी संभावना भी दे दी गई है सत्ताईस अक्टूबर को। तो आप सभी अभी के अभी यहाँ पर अवश्य जुड़ जाइए, ठीक है। क्योंकि आपको क्या है तो यहाँ पर JAC J C R T text book का टोटल चैप्टर बाय चैप्टर आपको नोट्स और पीडीएफ दिया जा रहा है और जैक यह एग्जाम कंडक्ट कर रही है, इसलिए आपका एग्जाम जो लेगा वो जैक लेगा, ठीक है। और जैक का किताब से लेगा, ये हंड्रेड परसेंट आपका सही है। अब रही बात कि देखिए हम लोग यहाँ पर अभी एक से पाँच का बहुत अधिक तैयारी हो चुका, क्योंकि टारगेट सितंबर का था। अब यहाँ पर आपका जो है यहाँ पर प्रैक्टिस सेट चल रहा है, टेस्ट सीरीज चल रहा है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चल रहा है, तो सब कुछ आपको उसी में चल रहा है। लेकिन टेस्ट सीरीज देखिए आपको अलग से दिया जा रहा है। तो टेस्ट सीरीज के लिए आप अभी जुड़ जाइएगा। टेस्ट सीरीज देने से ही आपको पता चल पाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है। तो सिर्फ एक सौ पचास रुपये में बीस टेस्ट सीरीज आपको करवाया जा रहा है, और फिर आगे भी अगर बीस टेस्ट सीरीज करवाया जाएगा तो उसके लिए आपको फिर से एक सौ पचास रुपये लिए जाएंगे, ठीक है। तो आप टेस्ट सीरीज में ज़रूर जुड़िए, चाहे आप किसी में जुड़े हो ना जुड़े हो। और पूरी तैयारी करना है तो एक से पाँच की तैयारी पाँच सौ रुपये में और छः से आठ की भी तैयारी पाँच सौ रुपये में करवाई जा रही है। और दोनों का तैयारी एक साथ अगर कोई करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ सात सौ रुपये लग रहे हैं। तो इस तरह से आपकी तैयारी करवाई जा रही है। आप सभी तैयारी के लिए यहाँ पर अवश्य जुड़ेंगे, क्योंकि केवल और केवल आपको यहाँ पर J C R T JAC की किताब से तैयारी करवाई जा रही है और JTET की परीक्षा में एक सौ एक प्रतिशत पास होने के गारंटी भी रहेगी। तो जल्द से जल्द जुड़ जाइएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न। हम आपके लिए यहाँ पर जो है सिक्स टू एट अगर सामाजिक विज्ञान की तैयारी कर रहे हैं या सिक्स टू एट भाषा शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह वीडियो होगा, और वन टू फाइव के लिए भी यह वीडियो होगा जो कि आपका यहाँ पर GS के अंतर्गत काम करेगा, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण यह सारा प्रश्न है, आप वीडियो के अंत तक बने हुए रहिएगा, देखते रहिएगा। इसमें सभी प्रश्नों का हल हमने आपको ट्रिक के माध्यम से भी करवा दिया है, जो आप अगर लास्ट तक देखिएगा तो कभी भुलाइएगा ही नहीं, ठीक है। अभी तक तो आपको प्रश्न जरूर मिला होगा, ये बात सत्य है, लेकिन आपको इस तरह से याद नहीं रहा होगा। लेकिन यदि आप एक दो बार लिख लीजिएगा इस ट्रिक को तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले प्रश्न को हम आपको दिखा दे रहे हैं, उसके बाद उसका ट्रिक भी आपको नीचे मिलेगा, ठीक है, इसके जस्ट लगे हुए। यहाँ पर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल लोथल किस नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। ये आप क्लास सिक्स में जाकर के देखिएगा तो आपको हड़प्पा सभ्यता जो है क्लास सिक्स का पूरा आपको पढ़ना है, क्लियर किया हुआ है, ठीक है। तो वहाँ से ये प्रश्न बन के निकला हुआ है, उसी को हमने ट्रिक की। और जितना अभी तक इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूछे गए थे उसको भी हम लेकर के आए हुए हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता से प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल लोथल लोथल किस नदी के तट पर स्थित है? सतलज नदी, सिंधु नदी, भोगवा नदी या घग्गर नदी? ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो स्थल लोथल है वो आपको देखिए भोगवा नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, अब भोगवा नदी के तट पर स्थित है, अभी तो आपको ये जानना पड़ रहा है, लेकिन अभी थोड़ा सा आप दो मिनट अगर सब्र करके वीडियो को देख लीजिएगा तो नीचे आपको ऐसा ट्रिक मिलेगा ना कि आप ज़िंदगी भर नहीं भुलाइएगा। और ये जो लोथल अभी आपको रटना पड़ रहा है भोगवा नदी, वो तो रटना ही, वो रटना ही नहीं पड़ेगा, वो एक बार में हर समय आपके दिमाग में रहेगा। ठीक है, तो बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा, देखते रहिएगा। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल हड़प्पा किस नदी के तट पर स्थित है? सतलज नदी, रावी नदी, सिंधु नदी या कोई नहीं। ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल हड़प्पा जो है वो आपका रावी नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, कहाँ पर स्थित है? रावी नदी के तट पर स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? किस नदी के तट पर स्थित है? सिंधु नदी, रावी नदी, सतलज नदी या कोई नहीं। ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल मोहनजोदड़ो जो है वो सिंधु नदी के तट पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? सिंधु नदी के तट पर स्थित है। बस एक सेकेंड रुकिएगा, उसके बाद आपको ट्रिक नीचे मिल रहा है जिससे आपको कहीं ना भूलाइए नहीं कीजिएगा। ठीक है, बस एक सेकेंड के बाद। सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल कालीबंगन किस नदी के तट पर स्थित है? ठीक है, कालीबंगन किस नदी के तट पर स्थित है? सिंधु नदी, सतलज नदी, घग्गर नदी या कोई नहीं। तो सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल जो कालीबंगन है वो आपका घग्गर नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, चलिए देखिए चार, यहाँ पर चार गो स्थल को हमने देखा, चार गो स्थल को हमने देखा वो किस नदी के तट पर स्थित है, उसी को यहाँ ट्रिक से देखिए हम लोग याद करेंगे। क्या है ट्रिक है, देखिए लव है रवि मोहन सिंह के घर आना। ट्रिक क्या है? लव है हमको रवि मोहन सिंह के घर आ जाना। ठीक है, याद रखिएगा, ये तो लगभग सबके याद हो जाएगा ये सब बात, है ना। बाकी कुछ याद हो चाहे नहीं हो, ये सब कमेंट तो बहुत जल्दी याद होता है, तो इसीलिए हम आप लोग के लिए बनाए हैं। क्या बनाए हैं? लव है रवि मोहन सिंह के घर आना। बुला रही है लड़की कि रवि हमको तुमसे लव है, मोहन सिंह के घर आना। इतना से आपको ये जो चार पांच नदी आप देखें ना, वो पांचों नदी, पांचों नदी या हड़प्पा स्थल, यहाँ पर जो सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल है वो किस नदी के किनारे स्थित है वो आपको याद हो जाएगा। ठीक है, वो आपको याद हो जाएगा। क्लियर? तो क्या याद रखिएगा, लव है रवि मोहन सिंह के घर आना। ठीक, चलिए देखिए लव में एल ओ, एल ओ से हो गया देखिए लोथल, लोथल, और भी ई, भी ई से हो गया भोगवा, यानी लोथल जो है भोगवा नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, लव याद हो गया। है रवि, है रवि, है में ह से हड़प्पा और रवि से रावी, यानी हड़प्पा जो है रावी नदी के तट पर स्थित है।
मोहन सिंह के घर आना, मोहन, मोहन से है देखिए मोहनजोदड़ो, और सिंह का मतलब है सिंह से सिंधु नदी, यानी मोहनजोदड़ो जो है सिंधु नदी के तट पर स्थित है। क्लियर हो गया। अब के घर, के घर, के घर, के से यहाँ पर कालीबंगन और घर से घघर, यानी कालीबंगन घघर नदी के तट पर स्थित है। याद हुआ ना कि नहीं हुआ? फिर से एक बार देख लीजिए, यहाँ पर बनाया हुआ है, इस तरह से भी बनाया हुआ है। लव है रवि मोहन सिंह के घर आना, लव में एल ओ से होता है लो, और लो का मतलब हो गया लोथल, भी ई से होता है भोगवा नदी, यानी लोथल भोगवा नदी के तट पर स्थित है। है रवि, है में ह से हो गया हड़प्पा, और रवि का मतलब हो गया रावी, यानी हड़प्पा रावी नदी के तट पर स्थित है। मोहन सिंह, तो मोहन से हो गया मोहनजोदड़ो और सिंह से हो गया सिंधु, यानी मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर स्थित है। के घर, के में क से हो गया कालीबंगन और घर से हो गया घग्गर, कालीबंगन घग्गर नदी के तट पर स्थित है। आना का कोई अर्थ नहीं है, याद हो जाएगा ना। लोथल भोगवा नदी के तट पर स्थित है लब से, और है रवि, है में हड़प्पा रावी नदी के तट पर स्थित है। मोहनजोदड़ो में मोहन से मोहनजोदड़ो और सिंह से सिंधु नदी, और के से क कालीबंगन और घर से घग्गर नदी, ठीक, कालीबंगन घग्गर नदी के तट पर स्थित है। क्लियर हो गया। चलिए अब देखिएगा फिर एक अभी स्थल लेकर के आएंगे, आ ओकरो ट्रिक आपको देंगे, बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा, देखते रहिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता समाप्त, ठीक ना। अब देखिए सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल रोपड़ किस नदी के तट पर स्थित है? सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल रोपड़ किस नदी के तट पर स्थित है? ठीक है, रावी नदी, सतलज नदी, सिंधु नदी या कोई नहीं? इसका आंसर है सतलज नदी। ठीक है, कैसे होगा फिर हम आपको एक नए ट्रिक के साथ आपको परिचय करवाएंगे, तब तक के लिए आप जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल आलमगीरपुर किस नदी के तट पर स्थित है? हिंडन नदी, सतलज नदी, रावी नदी या कोई नहीं? ठीक है, तो आलमगीरपुर जो है हिंडन नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल वनमाली किस नदी के तट पर स्थित है? वनमाली किस नदी के तट पर स्थित है? ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल वनमाली किस नदी के तट पर स्थित है? हिंडन नदी, रंगोई नदी, सिंधु नदी या कोई नहीं? ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल वनमाली जो है रंगोई नदी के तट पर स्थित है। चलिए तीन गो सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल हमने देखा किस नदी के तट पर स्थित है। अभी अब इसको आप ट्रिक के माध्यम से भी देख लीजिएगा कैसे याद आपको होने वाला है। ठीक है, चलिए देखिएगा यहाँ पर ट्रिक है आपके लिए, यहाँ पर बना करके हम दे रहे हैं। देखिए ऐसे ऐसे वीडियो को देखिए आप लोग शेयर अवश्य क्या कीजिए, और यहाँ पर ऐसे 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 ट्रिक से आपको हम एक हज़ार प्रश्न पूरा याद करवाएंगे, और वहाँ से लगभग दस बीस प्रश्न आपका जो है कि प्रश्न छप जाएगा, आपको कोई एग्जाम में छप जाता है, ये बता दे रहे हैं। ठीक है, देखिए क्या ट्रिक है। रोसत आलम, रुखसत आलम हिंडन वन रंगाया, रोसत आलम हिंडन वन रंगाया। कौन रंगाया हिंडन वन को? रंगोया कौन रंगाया? तो रोसत आलम हिंडन वन को रंगाया। बस इतना ही याद कीजिएगा। और ये तीन गो स्थल जो अभी आप देखें वो आपको हर समय के लिए दिमाग में याद हो जाएगा कि किस नदी के तट पर स्थित है। क्लियर? देखिए रोसत आलम, रोस से देखिए रोसत में रो और सत है, रोसत लिखे ना, रोसत, तो रोसत में रो और सत, रो से देखिए हो गया रोपड़ और सत से हो गया देखिए सतलज, सत से हो गया सतलज। तो रोसत में मतलब, रोसत का मतलब क्या होगा कि रोपड़ जो है सतलज नदी के तट पर स्थित है। क्लियर हो गया? रोसत आलम, रोसत, रोसत में रो से रोपड़ और सत से सतलज, यानी रोपड़ जो है सतलज नदी के तट पर स्थित है। आलम, आलम हिंडन वन, आलम हिंडन वन को रंगाया था। आलम, आलम से हो गया देखिए आलमगीरपुर, और हिंडन का, हिंडन का मतलब हो गया हिंडन नदी, यानी आलमगीरपुर हिंडन नदी के तट पर स्थित है। वन को रंगोया, वन रंगोया, वन से है देखिए वनमाली और रंगोया का मतलब रंगोई नदी, ठीक है, यानी वनमाली किस नदी के तट पर स्थित है? रंगोई नदी के तट पर स्थित है। क्लियर हो गया होगा? क्लियर हो गया होगा ना? एक बार फिर से देख लीजिए, एक ट्रिक है कि रोसत आलम जो है वो हिंडन वन को रंगाए हैं, ठीक है। रोसत में देखिए रो से है रोपड़ और सत से है सतलज नदी, यानी रोपड़ सतलज नदी के तट पर स्थित है। आलम हिंडन, ये दोनों एक साथ हैगा, आलम से हो गया आलमगीरपुर और हिंडन से हो गया हिंडन नदी, यानी आलमगीरपुर हिंडन नदी के तट पर स्थित है। वन को रंगाया, वन से देखिए हो गया वनमाली और रंगोई से हो गया रंगोई नदी, रंगोया से, यानी वनमाली रंगोई नदी के तट पर स्थित है। देखिए अब ये तो ट्रिक है, सही बात है। आपको इसके लिए क्या करना पड़ेगा, तो आपको इसके लिए दो से चार बार कम से कम जब भी आपको हो लिखिए। तो एक दिन लिखिए, फिर तीन दिन के बाद फिर उसी को लिखिए, फिर पाँच दिन के बाद लिखिए, फिर पंद्रह दिन के बाद लिखिए। तो थोड़ा सा देखिए इसको रिपीट करना पड़ेगा। और जब ये काम आप कर लीजिएगा तो आप फिर कभी भी नहीं भुलाइएगा ना। तो एक बार में तो देखिए भुलाना सबके लिए फिक्स होता है, तो आप लोग थोड़ा सा मेहनत कर लीजिएगा, आप कभी भी कंफर्म रहिएगा कि कौन सा नदी किस तट पर स्थित है, ठीक है। अच्छा लगे वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और देखिए अपने अपने एक एक साथी को लाना नहीं भूलिए, ठीक है। अब देखिए आपको अगर सिक्स टू एट के शिक्षक हैं तो सिक्स टू एट का टेस्ट सीरीज हम शुरू करने जा रहे हैं, सिक्स टू एट का टेस्ट सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, ठीक है। अभी वन टू फाइव का टेस्ट सीरीज चल रहा था ना, बीस टेस्ट सीरीज, जिसमें पंद्रह टेस्ट सीरीज हो चुका है, सोलह टेस्ट सीरीज आज चलेगा, ठीक है। तो अब जो सिक्स टू एट के वो कौन सामाजिक विज्ञान के शिक्षक हैं और भाषा के शिक्षक हैं, वो उस टेस्ट सीरीज में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। तो देखिए आपको बीस टेस्ट सीरीज के लिए यहाँ पर दो सौ रुपये आपको देना है। बीस टेस्ट सीरीज यदि आप देना चाहते हैं तो आपको दो सौ रुपये देना है, जिसमें आपको यहाँ पर प्रत्येक पुरस्कार की राशि, जिसमें यहाँ पर हमने इसे पुरस्कार की राशि को इस तरह से बदला है, जिसमें प्रत्येक दिन पर, पर दस पुरस्कार मिलेंगे आपको, जिसमें प्रत्येक दिन दस लोगों को यहाँ पर पुरस्कार दिया जाएगा, यानी टॉप टेन लोगों को सभी को दस दस रुपये की पुरस्कार की राशि प्रदान की जाएगी। ठीक है, सभी को जो टॉप टेन में रहेंगे उसको दस दस रुपए की दस लोगों को पुरस्कार की राशि वितरित की जाएगी इसमें से आपको। तो आप सभी अवश्य जुड़ेंगे और यहाँ पर तैयारी करते रहेंगे। तो डेली डेली यहाँ पर आपको बीसों टेस्ट सीरीज में इसी प्रकार पुरस्कार की राशि दी जाएगी। तो आप जितने भी हो सकेंगे आज, आज जितने भी हो सकेंगे आप रजिस्ट्रेशन करवाना शुरू कर सकते हैं, आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। कितने लोगों का रजिस्ट्रेशन होगा उसके बाद इसका जो है टेस्ट सीरीज शुरू किया जाएगा एक से दो दिनों के अंदर। इसलिए इस सबसे पहले आपको मिलने के बाद आप टेस्ट सीरीज के लिए यहाँ पर जो है अपना रजिस्ट्रेशन शुरू करवा लें, टेस्ट सीरीज में अपना नाम दर्ज करवा लें, जिससे कि आपको यहाँ पर आ, टेस्ट सीरीज में जोड़ा जा सके। ठीक है, तो आप आज से एडमिशन सिक्स टू एट वाले ले सकते हैं। क्लियर हो गया ना? तो आप लोगों का डिमांड था कि कब से होगा, तो हमने बता दिया। जितने अधिक से अधिक शिक्षक होंगे सबको टेस्ट सीरीज में जुड़ेंगे। तो ये देखिए खत्म हो गया। चलिए, तो रोपड़ सतलज नदी के तट पर स्थित है, आलमगीरपुर हिंडन नदी के तट पर स्थित है और वनमाली जो है रंगोई नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, अगला देखिएगा, हरित क्रांति का संबंध किस क्रांति से है? चलिए क्रांति वाले भी एक फसल आता है। हरित क्रांति का संबंध किस क्रांति से है? टमाटर उत्पादन, दुग्ध उत्पादन, मछली उत्पादन या फसल उत्पादन। ठीक है, तो हरित क्रांति का जो संबंध है वो आपको देखिए, हरित, हरा कौन होता है? तो फसल। हरा कौन होता है? फसल। तो फसल उत्पादन से, कोई भी फसल उत्पादन का संबंध जो है हरित क्रांति से होगा। तो हरित क्रांति पूछ दे तो आपको फसल उत्पादन से संबंधित रखना है। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, श्वेत क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से है? टमाटर उत्पादन, मछली उत्पादन, फसल उत्पादन या दुग्ध उत्पादन। ठीक है, तो देखिए टमाटर का रंग कैसा होता है? लाल होता है, तो लाल उत्पादन से जुड़ेगा। मछली, आ, मछली जो है यहाँ पर इसको हम लोग नीली क्रांति कहते हैं और फसल उत्पादन के लिए हरित क्रांति कहते हैं और दुग्ध उत्पादन के लिए श्वेत क्रांति। दूध का रंग कैसा होता है? सफ़ेद होता है ना, याद रखिएगा, दूध का रंग सफ़ेद प्योर, तो इसको हम लोग सफ़ेद क्रांति कहते हैं या श्वेत क्रांति कहते हैं। यानी श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो श्वेत क्रांति का संबंध आपको दुग्ध उत्पादन से है। किससे है? दुग्ध उत्पादन से है। देखिए केवल वैसे ही प्रश्न आपको हम अब सब करवा रहे हैं जो अब तक सभी एग्जाम में आ रहे हैं, उसको भी हम टॉपिक बाय टॉपिक लेकर के आ रहे हैं। बाकी तो जैसी आर टी का आपको जैक का किताब का लगभग हमने यहाँ पर आपको सारा टॉपिक पीडीएफ समाप्त कर दिया है सिक्स टू टेन तक का। कुछ में राजनीति शास्त्र बचे हुए हैं उसको भी करवा देंगे। और अभी जो है हम आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न विभिन्न राज्यों के जो शिक्षक पात्रता पूछे गए हैं उसके आधार पर मुख्य मुख्य प्रश्न बना के आपको हम वो भी दे दे रहे हैं, जिससे कि आपको कहीं से प्रश्न छूटने का कोई संभावना ही ना हो। इस तरह से देखिए आपका हम तैयारी करवा रहे हैं ना कि आपको कैसो सौ प्लस स्कोर हो जाए, सौ प्लस स्कोर चला जाए। ठीक है, बस आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा। और जो नए कैंडिडेट जिनको आज एक ये वीडियो मिलता है, हम तो कहेंगे कि आज अभी अभी तुरंत ही सिर्फ पाँच सौ रुपये में देखिए आपको तैयारी करवाया जा रहा है। इतना सस्ता और चीप रेट में इतने अच्छे नोट्स और वीडियो सारा कुछ आपको और क्लास में जोड़ करके आपको practice set, previous year, test series सब कुछ करवाया जा रहा है। देखिए तो तैयारी के लिए तो सिर्फ हम आपसे लेते हैं पाँच सौ रुपये ही, लेकिन टेस्ट सीरीज के लिए हम अलग से आपसे लेते हैं। प्रत्येक टेस्ट सीरीज की कीमत दस रुपये है, ठीक है। प्रत्येक टेस्ट सीरीज की कीमत दस रुपये है, क्लियर। तो आप सभी अवश्य जुड़ जाइएगा और टेस्ट सीरीज के लिए अलग से ही राशि आपसे हर बार ली जाएगी, बाकी तैयारी के लिए कोई राशि आपसे नहीं ली जाएगी, ठीक है। भूरी क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से है? उर्वरक उत्पादन, टमाटर उत्पादन, मछली उत्पादन या सरसों उत्पादन, ठीक है। तो देखिए भूरा कलर किसका होता है? तो भूरा कलर जो होता है आपका उर्वरक का होता है। किसका होता है? उर्वरक का होता है। तो भूरी क्रांति का संबंध आपका जो है उर्वरक उत्पादन से रखा गया है, ठीक है। भूरी क्रांति का संबंध उर्वरक उत्पादन से है। रजत क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से है? रजत क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से है? अंडा उत्पादन, मछली उत्पादन, दुग्ध उत्पादन या सभी, ठीक है। दूध उत्पादन तो श्वेत क्रांति है, दूध का रंग एकदम प्योर सफेद होता है। और मछली उत्पादन तो नीली क्रांति है, आपको बताएं नीली क्रांति है। अब देखिए अंडा जो होता है वो रजत, रजत मतलब समझते हैं ना चांदी, तो अंडा जो होता है वो चांदी कलर का होता है। किसका कलर का होता है? चांदी कलर का होता है। इसलिए ये जो है अंडा उत्पादन जो है रजत क्रांति से जुड़ा हुआ है। ये कभी-कभी रजत क्रांति भी बोलता है, कभी चांदी क्रांति भी बोलता है, ठीक है। तो वो रंग किसका होता है? वैसा अंडा का होता है, ये अंडा उत्पादन से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है, गोल क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से है? गोल क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से है? आलू, टमाटर, मटर या सरसों, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा, सरसों तो पीला होता है, इसलिए सरसों उत्पादन पीली क्रांति से जुड़ेगा। आलू देखिए गोल माना जाता है, आलू को गोल माना जाता है, इसे समझिए, ठीक है। तो आलू को गोल क्रांति से ही माना जाएगा, यानी गोल क्रांति का संबंध आलू उत्पादन से, क्लियर रहिएगा। जो गोल क्रांति है उसका संबंध किसके उत्पादन से है? आलू के उत्पादन से ही गोल क्रांति का संबंध है। पीली क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से है बताइए? सरसों, मांस, मछली या कोई नहीं। तो मछली तो नीली क्रांति है और मांस जो है लाल क्रांति है। मांस का रंग कैसा होता है? लाल होता है, ये लाल क्रांति से है। और पीला जो है वो पीली क्रांति सरसों उत्पादन से है। किससे? सरसों उत्पादन से। तो पीला सरसों होता है, इसलिए पीली क्रांति का संबंध सरसों उत्पादन से होगा। नीली क्रांति का संबंध किससे होगा? देखिए एक हज़ार एक बार पूछा गया प्रश्न, ये नीली क्रांति जो है बार बार पूछा गया है, इसलिए इसको तो आप एकदम इंपॉर्टेंट दिमाग में नोट ही कर लीजिएगा। अंडा, मछली, मत्स्य या कोई नहीं, ठीक है। तो नीली क्रांति का संबंध जो है वो किससे है? तो नीली क्रांति का संबंध आपका मत्स्य पालन से हो जाएगा, ठीक है। कहीं कहीं मछली भी रहता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो होता है अगर दे रहा है तो देखिए यहाँ पर दो है, मछली और मत्स्य, तो ये ऑप्शन नहीं देता है, देता है मत्स्य वाला, मछली बहुत कम देता है, रेयर केस में देता है, इसलिए ज़्यादा करके आप मत्स्य पालन ही याद रखिएगा। मत्स्य मतलब मछली होता है, हमने यहाँ लिख दिया है, लेकिन आपको जो प्रश्न मिलेगा उसमें मछली और मत्स्य एक साथ नहीं होगा, और एक साथ होगा भी तो आपको को मत्स्य ही मारना है, क्लियर, मत्स्य ही मारना है नीली क्रांति के लिए।
अगला, लाल क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से जुड़ा है? अंडा, मछली, मत्स्य या मांस। ठीक है, लाल क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से जुड़ा है? तो लाल क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से? अंडा से है, मछली से है, मत्स्य से है या मांस से है? तो लाल क्रांति का जो संबंध है वो आपका देखिए यहाँ पर किससे है? तो लाल क्रांति ये मांस उत्पादन से होगा। किससे होगा? मांस उत्पादन से जुड़ा हुआ है लाल क्रांति। तो इस तरह से हमने बहुत से क्रांति को देखा, जिसमें कलर को आपको देख लिए, लाल क्रांति देख लिए आपना, फिर पीला क्रांति देख लिए आप, फिर नीला क्रांति देख लिए, फिर हरित मतलब हरा क्रांति देख लिए। तो लाल मांस से संबंधित था, पीला सरसों से संबंधित था, लाल क्रांति पीली, नीली मत्स्य पालन से संबंधित था। और देखिए श्वेत भी देख लिए ना, श्वेत रंग, तो श्वेत दुग्ध उत्पादन से जुड़ा हुआ था। रजत मतलब चांदी कलर भी देख लिए ना, अंडा उत्पादन से संबंधित था। भूरा ये क्यों क्यों था? उर्वरक उत्पादन से। तो इस तरह से देखिए, अगर कलर बाई कलर को यदि आप जान जाते हैं सभी का, तो आप उस क्रांति को अच्छा तरह से बता सकते हैं और यहाँ से एक प्रश्न आपका निकल के आता है। ठीक है, तो आप सभी अवश्य इस क्रांति का सभी कोई देख लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। इंद्रधनुष क्रांति का संबंध किससे है? तो ये संपूर्ण कृषि होता है। देखिए इंद्रधनुषी क्रांति, उसमें क्या होता है? इंद्रधनुष कितने रंग के होते हैं बताइए? इंद्रधनुष कितने रंग के होते हैं? सात रंग के होते हैं ना, तो उसमें संपूर्ण रंग मिला जाता है। एकदम दिमाग में रखिए, एकदम इंद्रधनुषी क्रांति भी एक बार आया हुआ था। तो इंद्रधनुष में देखिएगा सात रंग होता है, तो इंद्रधनुष मतलब क्या हो गया? इसमें संपूर्ण रंग हो गया। कौन हो गया? लाल भी हो गया, हरा भी हो गया, नीला भी हो गया, सफ़ेद भी हो गया, भूरा भी हो गया, रजत। तो संपूर्ण चीज मिला हुआ, इसलिए इसको संपूर्ण कृषि कहते हैं। इंद्रधनुष को संपूर्ण कृषि, सब कृषि उसमें मिला हुआ है, ठीक ना। तो इंद्रधनुष को संपूर्ण कृषि के नाम से याद रखिएगा कि संपूर्ण कृषि मतलब इंद्रधनुषी क्रांति का संबंध है। क्लियर हो गया ना। तो इसी तरह से सामाजिक विज्ञान को भी हम लोग यहाँ पर समाप्त करते चल रहे हैं। बाकी आपको जिसको भी तैयारी करना हो आप जरूर जुड़ जाइएगा, यहाँ से सारा नोट्स पीडीएफ वीडियो लेकर के एक बार एग्जाम जाने से चार दिन पाँच दिन पहले भी बचा हुआ है तो लेकर के जरूर पढ़ लीजिएगा, जिससे कि आपको यहाँ पर बहुत अधिक जो है आपको मार्क्स चले आएंगे इससे। अगर बाहर का किताब देख रहे हैं तो उससे कोई बेनिफिट आपको नहीं होगा। वीडियो के अंदर जुड़े रहे, धन्यवाद।